तो दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं मोटर यान अधिनियम 1988, जिसका पार्ट एक हम पढ़ चुके हैं और मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। पार्ट एक में हमने देखा मोटर यान अधिनियम 1988, जिसमें कितने अध्याय हैं, कितनी धाराएं हैं, कितनी अनुसूचियां हैं, इन सब के बारे में हमने जानकारी प्राप्त करी। और हमने शुरू कर दिया था भाग एक, जिसमें दो धाराएं हैं, धारा एक और धारा दो, जिसमें भाग धारा एक में तो संक्षिप्त नाम और धारा दो में परिभाषाएं हैं। फिर हम भाग दो के बारे में हमने कुछ चर्चा की थी, जिसमें धारा तीन से लेकर धारा अट्ठाईस तक है और हम धारा नौ तक हम पढ़ चुके थे, जिसमें धारा नौ थी वो ड्राइविंग लाइसेंस का दिया जाना था कि भाई किस व्यक्ति को ड्राइविंग लाइसेंस दिया जा सकता है, ठीक है। और उसमें ये भी हमने दिशा निर्देश पढ़े थे कि कौन व्यक्ति अगर टेस्ट पास कर लेता है तो उसको ड्राइविंग लाइसेंस दिया जाएगा, अगर टेस्ट पास नहीं कर सकता है तो सात दिन के बाद में फिर दोबारा टेस्ट होगा, फिर अगर टेस्ट पास नहीं कर सकता है तो सात दिन के बाद फिर दोबारा टेस्ट होगा। लेकिन अगर मान लीजिए तीसरी बार अनुत्तीर्ण रहता है टेस्ट में तो आगामी साठ दिन तक उसको कोई परमिशन नहीं दी जाएगी, टेस्ट उसका नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो ये धारा नौ में थी। आज हम बात करेंगे धारा दस से, जो इम्पोर्टेंट धाराएं हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं मोटर यान अधिनियम 1988 का रिमेनिंग पार्ट। दोस्तों भाग दो, उसमें धारा जो दस है, सेक्शन टेन, उसमें लिखा हुआ है ड्राइविंग लाइसेंस का प्रारूप, फॉर्मेट और अंतर्वस्तु, कि क्या तो फॉर्मेट होगा और क्या उसकी अंतर्वस्तु होगी। तो मैं आपको कुछ बता देता हूँ, हालांकि मैंने तो बहुत सिंपल वे में एक ड्राइविंग लाइसेंस का फॉर्मेट है वो लिया गया है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा अभी कि धारा दस में क्या लिखा हुआ है वास्तविक रूप से। धारा दस में वैसे तो जो अपन ने धारा अट्ठारह पढ़ी थी उसके अधीन जो ड्राइविंग लाइसेंस के सिवाय, ठीक है, हमने जो धारा अट्ठारह पढ़ी थी उसमें लिखा हुआ था केंद्रीय सरकार के मोटरयानों को चलाने के संबंध में, ठीक है। तो धारा दस में लिखा हुआ है कि जिसको भी ड्राइविंग लाइसेंस दिया जाएगा एक निश्चित फॉर्मेट में दिया जाएगा, उसमें निश्चित रूप से लिखा हुआ होगा कि वो बिना गियर वाली मोटरसाइकिल के लिए है, गियर वाली मोटरसाइकिल के लिए है, अशक्त यात्री गाड़ी के लिए है, उसमें एच एम वी है, हल्का मोटरयान है, या फिर रोड रोलर है, या किस किस चीज़ के लिए वो ड्राइविंग लाइसेंस दिया जा रहा है। तो देखिए किस टाइप का फॉर्म फॉर्मेट होता है। एक जिसका फ्रंट पेज होता है उस फ्रंट पेज पर तो ऊपर ही ऊपर लिखा होता है यूनियन ऑफ इंडिया, फिर लिखा रहता है ड्राइविंग लाइसेंस और फिर उस स्टेट का नाम, जैसे राजस्थान की है तो राजस्थान, यूपी की है तो यूपी, पंजाब की है तो पंजाब पीबी। फिर उसके आगे एक गोले में लिखा रहता है एन टी प्लस टी, मतलब नॉन ट्रांसपोर्ट प्लस ट्रांसपोर्ट। अगर हैवी लाइसेंस है, जैसे ये हैवी लाइसेंस के बारे में दे रखा है तो यहाँ पर एन टी प्लस टी होगा, और अगर लाइट मोटर व्हीकल के लिए है तो वो एन टी होगा। फिर आपकी ड्राइविंग लाइसेंस नंबर, देखिए हमेशा याद रखना टोटल सोलह डिजिट होती हैं, ठीक है, टोटल सोलह डिजिट होती हैं। उसमें स्पेस भी इंक्लूड होता है, ये ध्यान रखना दोस्तों। आप गिनोगे यहाँ से आर जे वन फोर, चार हो गए, उसके बाद एक स्पेस दे रखा है पाँच, उसके बाद टू जीरो वन टू, चार ये हो गए, पाँच और चार नौ, नौ के बाद तीन जीरो हैं, उसके बाद सिक्स वन नाइन सेवन, ये टोटल सिक्सटीन नंबर्स हैं। इसके जस्ट नीचे डेट ऑफ इश्यू, कब ये इश्यू हुआ है, बारह सात दो हज़ार बारह मान लीजिए, जो भी आपको डेट होगी। उसके बाद वैलिडिटी कब तक रहेगी, ट्रांसपोर्ट व्हीकल की तो टी लिखा होगा, ट्रांसपोर्ट व्हीकल की वैलिडिटी अलग होगी, नॉन ट्रांसपोर्ट की अलग होगी। उसके बाद में अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसकी फ़ोटो होगी। फिर उसके नीचे लिखा होगा डेट ऑफ बर्थ, और डेट ऑफ बर्थ के बाद में नाम और पिता का नाम लिखा होगा, और आपका ब्लड ग्रुप अगर लिखा हुआ होगा तो blood group B positive, A B positive ऐसे कुछ लिखा होगा, अदरवाइज अगर आपने नहीं दिया होगा तो अननोन लिखा होगा, ठीक है। दूसरा पेज का जस्ट बैक साइड का पेज होता है, उस बैक साइड के पेज पे जो आपके ड्राइविंग लाइसेंस नंबर यहाँ लिखे होते हैं वही ड्राइविंग लाइसेंस नंबर यहाँ लिखे होते हैं। इस साइड में जो रजिस्ट्रेशन नंबर हैं ड्राइविंग लाइसेंस के वो लिखे होंगे, और यहाँ पर एक होलोग्राम दे रखा होगा परिवहन विभाग का। उसके बाद में देखिए इस, इस ड्राइविंग लाइसेंस नंबर के नीचे मोटरसाइकिल का लोगो, कार का लोगो और जो भी हैवी व्हीकल है उसका लोगो होगा, और नीचे उसका स्पेसिफिकेशन लिखा होगा M C W G, motorcycle with gear, light motor vehicle और ट्रांसपोर्ट। उनकी डेट भी, डेट ऑफ इशू जो होती है वो भी लिखी हुई होगी। जैसे मान लीजिए डेट ऑफ इशू इसकी ये है तो यहाँ भी वही डेट होगी, ठीक है, इन दोनों की सेम डेट होगी, और जो ट्रांसपोर्ट की डेट, डेट ऑफ इशू है वो लिखी होगी। उसके बाद में एड्रेस लिखा होगा और होल्डर साइन मतलब आपके सिग्नेचर होंगे, और जारी करता जो जयपुर का आरटीओ है या डीटीओ जहाँ से ये जारी हुआ है वहाँ से इसका जो है सिग्नेचर होंगे। फिर बात करते हैं धारा ग्यारह की। धारा ग्यारह मतलब सेक्शन इलेवन। सेक्शन इलेवन में क्या लिखा हुआ है, ड्राइविंग लाइसेंस में परिवर्धन। यदि मान लीजिए आप ड्राइविंग लाइसेंस में अपडेट करवाना चाहते हैं, अगर मान लीजिए आपका एलएमवी का लाइसेंस बना हुआ है और आप चाहते हैं कि मैं हैवी मोटर व्हीकल का मतलब भारी वाहन चलाने का लाइसेंस प्राप्त करूं, तो इसमें लिखा हुआ है कि किसी वर्ग या वर्णन के मोटर यानों को चलाने की ड्राइविंग लाइसेंस धारण करने वाला कोई व्यक्ति जो किसी अन्य वर्ग के मोटरयान चलाने के लिए दस्तावेजों एवं फीस सहित आवेदन कर सकता है। मतलब यदि आपके पास में लाइट मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस है और आप हैवी मोटर व्हीकल के मतलब आपका हैवी लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो आपके जो दस्तावेज हैं, दस्तावेज में क्या-क्या होंगे कि आपका एच एम वी की फ़ोटोकॉपी लगेगी, ओरिजिनल एल एम वी भी लगेगा, ठीक है, आपकी फ़ोटो लगेगी, आपका आधार कार्ड, आपका जो भी पता है वो सारी चीज़ें वहाँ पर लगेंगी। और उसके साथ में एक निश्चित रूप से जो केंद्रीय सरकार ने डिसाइड की होती है वो फीस लगती है।
वो आपको डीएल परिवर्धन में काम आएंगी, ठीक है। उसके बाद में हम पढ़ते हैं धारा पंद्रह की बात करते हैं। धारा पंद्रह में क्या लिखा हुआ है? धारा पंद्रह में लिखा हुआ है डीएल का नवीकरण, रिन्यूएशन ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस। दोस्तों अब आप सोचोगे कि ग्यारह के बाद में बारह आनी चाहिए थी, बारह के बाद तेरह आनी चाहिए थी, मैं डायरेक्ट पंद्रह, क्योंकि पंद्रह हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। धारा बारह की बात करूँ तो बारह में तो केवल मोटरयान के जो चलाने के लिए स्कूल जो होते हैं, जो हम कहीं से गाड़ी मतलब मान लीजिए हम कार चलाना सीखना चाहते हैं तो हम जिस स्कूल में एडमिशन लेते हैं, आपने देखा होगा ना ये अल्टो वगैरह जो लिख लिखे होते हैं, मोटर यान प्रशिक्षण वाहन जो होते हैं, motor school, motor car school जो होते हैं, उनके लिए जो लाइसेंस होता है उसके लिए धारा बारह में लिखा हुआ है, ठीक है। और धारा तेरह में ये कह सकते हैं कि, कि अगर मान लीजिए मोटर यान जो आप चला रहे हैं कि उसके जो लाइसेंस आपको मिल रहा है उस लाइसेंस का विस्तार कहाँ तक होगा कि वो पूरे भारत में प्रभावी रहेगा, इतना सा है। केवल जो तेरह है उसके बारे में क्या लिखा हुआ है, धारा तेरह लिखी हुई है कि आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है होल इंडिया में प्रभावी रहेगा, ठीक है। धारा चौदह में लिखा हुआ है कि मोटर यानों को चलाने की जो अनुज्ञप्तियां हैं उनका चालू रहना, मतलब जब तक निश्चित अवधि आपकी समाप्त नहीं हो जाती है तब तक वो ड्राइविंग लाइसेंस चालू रहेंगे, ठीक है ना, वो प्रभावी रहेंगे। वो इम्पोर्टेंट नहीं है, हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है धारा पंद्रह। धारा पंद्रह में लिखा हुआ है ड्राइविंग लाइसेंस का नवीकरण, मतलब रीन्यूएशन। आपका मान लीजिए ड्राइविंग लाइसेंस किसी निश्चित अवधि पर, मान लीजिए आज की तारीख है चार जनवरी है, चार जनवरी को आपका ख़त्म हो गया, ठीक है। तो अब क्या होता है कि या तो आप क्या कीजिए कि चार जनवरी से पहले ही एक तारीख को आवेदन कर दीजिए कि मेरा चार तारीख को ख़त्म होगा, तो चार तारीख से वो आगे बढ़ जाएगा। कोई भी अनुज्ञापन अधिकारी उसे आवेदन किए जाने पर ड्राइविंग लाइसेंस को उसकी समाप्ति की तारीख से नवीकृत कर सकेगा। कब से रिन्यू होगा? अगर एक तारीख को आवेदन कर दिया है तो चार तारीख से ही वो रिन्यू हो जाएगा, मतलब उसकी जो डेट ऑफ एक्सपायरी है वो बढ़ जाएगी उसी दिन से। लेकिन मान लीजिए आप कहीं बाहर रहते हैं और आप राजस्थान से, जो आपका ट्रांसपोर्ट ऑफिस है वो राजस्थान में पड़ता है, आप किसी दूसरे राज्य में रहते हैं, तो अब क्या होगा, उस जो आपकी ड्राइविंग लाइसेंस की समाप्ति तारीख है अगर उसके तीस दिन बाद में आवेदन किया है तो ड्राइविंग लाइसेंस उसके नवीकरण की तारीख से नवीकृत की जाएगी। मतलब जिस दिन आप अप्लाई करोगे, बीच में जो गैप आ गया ना तो फीस भी ज़्यादा लगेगी, ध्यान रखना, ठीक है। तो जिस दिन से वो नवीकरण, मान लीजिए आप एक महीने बाद में अप्लाई करते हैं और चार तारीख को ख़त्म हुआ है और चार फरवरी को आवेदन करते हैं या पाँच फरवरी को आवेदन करते हैं तो पाँच फरवरी से वो लागू होगा, ठीक है। फिर आता है भाग तीन। धारा पंद्रह के बाद में जो इम्पोर्टेंट धाराएं हैं वो भाग तीन में हैं, ठीक है। मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको, जो धारा सोलह है, वो सोलह है कि जैसे मान लीजिए किसी की गाड़ी पोल्यूशन ज़्यादा दे रही है, ठीक है, तो पोल्यूशन ज़्यादा दे रही है तो उस वे में वो निरस्त भी हो सकता है। मतलब मान लीजिए पकड़ में आ गया तो आपकी गाड़ी जो है जब्त हो सकती है, ठीक है, उसके बारे में लिखा हुआ है। बात करते हैं भाग तीन की। तो भाग तीन में जो सबसे पहली धारा आती है वो आती है धारा उनतीस, ठीक है। उनतीस किसके लिए है, भाग तीन किसके लिए है? कंडक्टर लाइसेंस के लिए, या जो स्टेज व्हीकल्स जो होते हैं, मतलब मंजिली गाड़ियाँ जो होती हैं ना, उनके लिए भाग तीन है और उसमें कंडक्टर लाइसेंस की आवश्यकता को बताया गया है। तो जो अध्याय तीन है या भाग तीन है वो कहाँ से शुरू होता है? कंडक्टर का अनुज्ञापन, ठीक है, मंजिली गाड़ियों के लिए, स्टेज व्हीकल्स के लिए। तो धारा उनतीस क्या कहती है? कंडक्टर परिचालक के लिए लाइसेंस की आवश्यकता। आपने देखा होगा बस बस में एक कंडक्टर होता है जिसको परिचालक बोलते हैं, जो कि टिकट काम कर, टिकट काटने का काम करता है, ठीक है ना, टिकट देने का काम करता है, वो कंडक्टर कहते हैं उसको। तो इसकी धारा एक के तहत क्या लिखा हुआ है कि कोई भी व्यक्ति परिचालक के रूप में तभी कार्य करेगा जब उसके पास में किसका लाइसेंस हो, कंडक्टर का लाइसेंस। जी हाँ दोस्तों, कंडक्टर का लाइसेंस अगर नहीं होगा तो आप किसी गाड़ी में कंडक्टर नहीं बन सकते। हालांकि आप तो आरटीओ इंस्पेक्टर बनने वाले हैं, लेकिन फिर भी यदि मान लीजिए किसी को ध्यान नहीं है तो उसको कंडक्टर लाइसेंस होना आवश्यक है। फिर दूसरा इसमें उपधारा जो है, सब सेक्शन क्या लिखा हुआ है कि कई बार क्या होता है कि किसी गाड़ी में, किसी बस में कंडक्टर नहीं होता है। पहले गाड़ी में चढ़ते ही वो ड्राइवर कहता है हाँ भैया लाओ टिकट कटवा लो पहले ही, तो ड्राइवर को ही हम पैसे देते हैं। परंतु जो ड्राइवर जो कंडक्टर का कार्य भी कर रहा है और अधिक से अधिक एक माह के लिए नियोजित किया गया है, मतलब अगर मान लीजिए एक महीने कंडक्टर नहीं है उस गाड़ी में और ड्राइवर ही कंडक्टर का कार्य कर रहा है, तो उसको कंडक्टर लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है, ठीक है। फिर धारा तीस की बात करते हैं। धारा तीस में अब ये तो क्या है कि आवश्यकता, कंडक्टर लाई, कंडक्टर लाइसेंस की आवश्यकता भाई किसके पास में होगा, का, कैसे कार्य करेगा वो है। फिर धारा तीस में लिखा हुआ है कि कंडक्टर जो लाइसेंस है उसका दिया जाना, भाई कंडक्टर लाइसेंस का दिए जाने के लिए क्या क्या होगा कि भाई किसी कोई व्यक्ति है उसके पास में क्या होना चाहिए, शैक्षणिक न्यूनतम शैक्षणिक योग्यताएं होनी चाहिए जो राज्य सरकार ने दे रखी हैं, जो कि धारा इकतीस में भी लिखी हुई हैं, उसके आधार पर उसको दिया जाएगा। फिर आती है धारा इकतीस। धारा तीस में तो कंडक्टर लाइसेंस का दिया जाएगा, जो कि धारा इकतीस में दी गई शैक्षणिक योग्यताओं को जो है पूरी करता है। अब धारा इकतीस क्या कहती है कि कंडक्टर लाइसेंस की निर्हरताएं, डिस्क्वालिफिकेशन, कि अगर मान लीजिए ये नहीं होंगे तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, उसको लाइसेंस नहीं दिया जाएगा।
देखिए, मैंने सारी पॉजिटिव लिखी हुई हैं, लेकिन मुख्य जो आ, हमारा एक्ट है उसमें सारी की सारी नहीं होंगे, मतलब नेगेटिव वर्ड्स यूज़ किए हुए हैं। जैसे कि यदि 18 वर्ष का या उससे अधिक आयु का हो, ठीक है, कोई भी व्यक्ति उसको कंडक्टर लाइसेंस तभी मिलेगा जब वो 18 वर्ष का हो या फिर उससे अधिक आयु का हो। यदि नहीं होगा तो उसको कंडक्टर लाइसेंस नहीं मिलेगा। नंबर सेकंड है कि उसकी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। यदि नहीं होगी ये न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता तो उसको कंडक्टर लाइसेंस नहीं मिलेगा। मेडिकली या फिजिकली फिट होना चाहिए, मानसिक और शारीरिक रूप से फिट होना चाहिए। यदि नहीं होगा तो उसको कंडक्टर लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। अब देखिए, धारा इकतीस में तो क्या लिखा हुआ है कि यदि आवेदक के पास में न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता नहीं है तो अनुज्ञापन अधिकारी जो होता है, आरटीओ इंस्पेक्टर जो होता है, जो उसको वो लाइसेंस देने वाला होता है, वो इनकार कर देगा, मना कर देगा कि भैया आपको कंडक्टर लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो हमें इस वे में पढ़ना है, बिल्कुल सिंपल शब्दों में पढ़ना है कि व्यक्ति को 18 वर्ष से अधिक आयु का होना चाहिए, न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, मेडिकल मेडिकल या फिजिकली फिट होना चाहिए। धारा 33 की बात करते हैं। धारा 33 में लिखा हुआ है कंडक्टर अनुज्ञप्तियों से इनकार करने वाले आदेश एवं अपीलें। बहुत इंपॉर्टेंट धारा है, नोट लगा लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। और पिछले हम कह सकते हैं जो एग्ज़ाम्स हुए हैं उनमें ये धारा पूछी गई है कि मान लीजिए कि कोई भी आदमी कंडक्टर लाइसेंस के लिए लेने गया, लाइसेंस लेने गया तो उसको मना कर दिया जाता है। तो मना करने से पहले, मना करने के साथ में एक आदेश निकाला जाता है उस अधिकारी द्वारा, और वो आदेश की एक प्रति उस व्यक्ति को दी जाती है जिसको मना किया जा रहा है, और वो भी लिखित रूप से, ठीक है ना। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, जब अनुज्ञापन अधिकारी कंडक्टर लाइसेंस देने या रिन्यू करने से मना करता है तब वह आदेश द्वारा मना करने के कारण ये लिखित रूप से धारक को देगा। मतलब मान लीजिए आपने कंडक्टर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है और जो जो अधिकारी जिसके पास में आप जा रहे हो वो मना कर देता है किसी चीज़ से, तो वो क्या करेगा, एक आदेश निकालेगा। उस आदेश की संसूचना यथास्थिति आवेदक या धारक को दी जाएगी, मतलब आपको दी जाएगी, और उस मना करने का कारण भी लिखित रूप से आपको देगा, ठीक है। फिर इसकी सबसेक्शन टू लिखी हुई है, उपधारा दो है, वो क्या है कि उपधारा एक के अधीन आदेश से व्यथित व्यक्ति आदेश की तामील होने के तीस दिन के भीतर विहित प्राधिकारी को अपील कर सकेगा और उसे सुनवाई का अवसर मिलेगा। अर्थात कि धारा एक में धारा तैंतीस में, धारा तैंतीस की जो उपधारा एक है उसमें लिखा हुआ है कि लाइसेंस देने या रिन्यू करने से कोई अधिकारी ने मान लीजिए मना कर दिया, लिखित रूप से एक जो कॉपी आपको दे दी गई है, तो आप क्या करोगे? अगर आप मान लो आपके वास्तव में आप सही हैं और उसने ऐसे ही मना कर दिया है, तो आप क्या करोगे? उससे ऊपर का जो अधिकारी है, तीस दिन के अंदर अंदर आप अपील कर सकोगे, उस अधिकारी की शिकायत कर सकोगे कि फलाने व्यक्ति ने मुझे मना कर दिया है, क्यों कर दिया है। फिर एक निश्चित सुनवाई का अवसर आपको दिया जाएगा जिसमें वो अधिकारी भी होगा जिसने आपको मना किया है और आपकी भी राय ली जाएगी, मतलब आपसे भी प्रश्न पूछे जाएंगे और फिर जो है सुनवाई होगी और न्याय मिलेगा आपको। तो ये थी धारा तैंतीस। अब बात करते हैं भाग चार। देखिए दोस्तों, धारा तैंतीस कंडक्टर अनुज्ञप्तियों से इनकार करने का है, ठीक है। धारा चौंतीस जो है वो अनुज्ञापन प्राधिकार की निर्हरित करने की शक्ति है, भाई मना करने की शक्ति है, ठीक है। फिर धारा पैंतीस की बात करते हैं, वो भी इम्पोर्टेंट है लेकिन अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है कि न्यायालय है वो अगर मान लीजिए कोई अपराध सिद्ध हो गया आपके ऊपर कंडक्टर लाइसेंस के लिए, तो तो भी वो आपको मना कर सकता है। न्यायालय आपके अगर बन भी गया है तो आपके लाइसेंस को जब्त कर लेगा या रद्द कर देगा, ठीक है ना, न्यायालय की शक्ति होती है इसके अंदर। फिर आता है भाग चार। भाग चार सबसे इम्पोर्टेंट भाग है और भाग चार में लिखा हुआ है मोटर यानों का रजिस्ट्रीकरण, रजिस्ट्रेशन ऑफ मोटर व्हीकल्स, जिसमें सबसे पहली धारा आती है धारा उनतालीस। धारा उनतालीस में लिखा हुआ है रजिस्ट्रीकरण की आवश्यकता, नेसेसिटी फॉर रजिस्ट्रेशन, कि भाई आपको रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता क्यों है। किसी सार्वजनिक स्थान पर या किसी अन्य स्थान पर कोई व्यक्ति मोटरयान तभी चलाएगा जब वह यान रजिस्ट्रीकृत हो। रजिस्ट्रेशन का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर नंबर कोड के साथ में, जिसमें आरटीओ कोड भी होता है और व्हीकल का कोड भी होता है, वो आपकी मोटर व्हीकल पर लगाए जाते हैं नंबर प्लेट के रूप में। आजकल तो हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगी हुई है, होती हैं सभी में, वो नंबर प्लेट लगाई जाती हैं और वो ये माना जाता है कि आपका व्हीकल रजिस्टर्ड है। अगर मान लीजिए किसी गाड़ी पर नंबर प्लेट नहीं है, इसका मतलब वो रजिस्टर्ड नहीं है। तो किसी भी सार्वजनिक स्थान में यदि आप कोई व्हीकल चलाते हैं तो आप बिना नंबर प्लेट की गाड़ी नहीं चला सकते, ये इसका मतलब है। उस व्हीकल का रजिस्ट्रेशन होना आवश्यक है। धारा चालीस, धारा चालीस में क्या रखा है कि कहाँ पर होगा रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन कहाँ किया जाना है, रजिस्ट्रीकरण कहाँ किया जाना है, registration where to be made कहाँ पर होगा। प्रत्येक मोटरयान का स्वामी उस रजिस्ट्रीकर्ता प्राधिकारी से रजिस्टर करवाएगा जिसकी अधिकारिता में उसका निवास स्थान है, जहाँ की यान आमतौर पर रखा जाता है। मान लीजिए आप जयपुर के रहने वाले हैं आपने नई गाड़ी खरीदी है, ठीक है, या फिर कोई पुरानी गाड़ी खरीदी है, ठीक है, हाँ दोनों में हो सकता है। अगर मान लीजिए नई गाड़ी खरीदी है तब तो आपको नंबर प्लेट मिलेगी, ठीक है, आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा वाहन का। हालांकि आजकल तो जब नई गाड़ी खरीदते हैं तो जो आ, अपने डीलर होते हैं जहाँ से हम गाड़ी खरीदते हैं वही सारा काम करके नंबर प्लेट लगा हुआ करके देते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमको ज़्यादा लोड लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए पुराना वाहन खरीदा है तो फिर आगे एक अनुच्छेद आएगा, सॉरी एक धारा आएगी जिसमें आरसी ट्रांसफ़र होती है, जो रजिस्ट्रेशन प्रमाण पत्र होता है उसका स्थानांतरण होता है, ठीक है ना, उसके लिए है। तो आप जयपुर में रहते हैं तो जहाँ जयपुर का जो आपका आरटीओ ऑफिस लगता है वहाँ एक रजिस्ट्रीकर्ता प्राधिकारी होगा, वहाँ से जो है रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। और फिर धारा इकतालीस है, धारा इकतालीस में क्या लिखा हुआ है? धारा इकतालीस में लिखा हुआ है रजिस्ट्री रजिस्ट्रीकरण कैसे होना है, रजिस्ट्रीकरण के लिए क्या क्या अनिवार्यताएं हैं रजिस्ट्रीकरण के लिए, रजिस्ट्रीकरण कैसे होगा, मतलब एक निश्चित आवेदन होगा, उस आवेदन में आपको सारी डिटेल्स भर के देनी है, एक फ़ोटो लगानी है, आपका आधार कार्ड, आपके दसवीं की मार्कशीट जो कि डेट ऑफ बर्थ के लिए होती है, ठीक है, वो सारी चीज़ें एक निश्चित फ़ीस के साथ में जमा करवानी पड़ती है। यदि आप डायरेक्टली वहाँ जाते हैं तो आपको एक टोकन कटवाना पड़ता है और टो, टोकन के साथ में निश्चित साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये की रसीद होती है और फिर आप जो है वहाँ जमा करवा सकते हैं। एक प्राधिकारी के सामने आपको प्रस्तुत होना पड़ता है वाहन के साथ में, वो वाहन का निरीक्षण करके और उस पर साइन कर देता है, रजिस्ट्रीकरण हो जाता है। फिर धारा बयालीस, धारा बयालीस जो राजनीतिक रूप से जो वाहन होते हैं, राजनयिक वाहन जो होते हैं, मतलब गवर्नमेंट के जो वाहन होते हैं अधिकारियों के, उनके रजिस्ट्रीकरण के उपबंध में है। वो अलग अलग सब सेक्शंस होते हैं कि जैसे मान लीजिए आर्मी की गाड़ी है तो उस पर नंबर्स कैसे होंगे, किसी और दूसरे अधिकारी की गाड़ी है तो उसके नंबर प्लेट का कलर और उसके नंबर्स कैसे होंगे, ठीक है, वो सारी चीज़ें उसमें आती हैं। धारा तैंतालीस की बात करते हैं। धारा तैंतालीस में लिखा हुआ है अस्थायी रजिस्ट्रीकरण, मतलब टेम्पररी रजिस्ट्रेशन। धारा चालीस में किसी बात के होते हुए भी किसी मोटरयान का स्वामी विहित रीति प्रिस्क्राइब्ड मैनर से यान को अस्थायी रूप से रजिस्टर कराने, आरसी दिए जाने के लिए आवेदन कर सकता है। देखिए इसमें सब सेक्शन दो को भी पढ़ो आप, उसमें लिखा हुआ है यह अस्थायी रजिस्ट्रेशन एक वर्ष से अधिक या अधिक से अधिक एक माह, सॉरी एक माह के लिए मान्य होगा, नवीकरणीय नहीं होगा। देखो धारा चालीस में लिखा हुआ है रजिस्ट्रीकरण कहाँ किया जाना है, मतलब रजिस्ट्रेशन कहाँ पर होगा। जो आपका आरटीओ लगता है वहाँ पर एक निश्चित फॉर्मेट में एक फ़ीस के साथ में आपको रजिस्ट्रीकरण कराना होता है। अगर मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, फिर भी अगर आपको टेम्प्रेरी रजिस्ट्रेशन चाहिए तो एक अस्थायी रूप से भी रजिस्टर करवा सकते हैं आप वाहन को, और आरसी, अस्थायी आरसी भी आपको दी जा सकती है, ठीक है, लेकिन वो आरसी एक महीने के लिए ही होगी, ठीक है। अब ऐसा आप कहोगे ऐसा कैसे होता है कि भाई अपना वाहन तो पहले से रजिस्टर्ड है और वो नवीकरणीय नहीं होता है। लेकिन दोस्तों ध्यान रखेंगे, धारा चालीस, धारा चालीस में और भी उपबंध लगा रखे हैं कि मान लीजिए आप एक राज्य से दूसरे राज्य में लेके जाते हैं वाहन, तो वहाँ पर आपका वाहन का रजिस्ट्रेशन तो हो रखा है, लेकिन वहाँ का अगर एक साल से ज़्यादा अगर आप रख रहे हैं वाहन को, तो वहाँ पर एक नया रजिस्ट्रीकरण चिन्ह आपको दिया जाना आवश्यक होता है। आप मतलब वहाँ पर अप्लाई करना पड़ता है आपको। वो अगली धारा आएगी उसमें देखेंगे अपन। धारा चवालीस क्या कहता है? धारा चवालीस सेक्शन 44, उसमें लिखा हुआ है रजिस्ट्रीकरण के समय यान का पेश किया जाना। अभी मैंने आपको बताया था जब रजिस्ट्री होती है व्हीकल की तो उस समय आपको गाड़ी जो भी आपने मोटरसाइकिल, कार वगैरह जो भी ले रखा है उसको उस अधिकारी के सामने प्रस्तुत करना होता है, तब जाके वो उस पर साइन करता है। धारा 45 कहता है रजिस्ट्रीकरण से या प्रमाण पत्र के नवीकरण से इनकार, मतलब जो प्राधिकारी है, अधिकर्ता है, रजिस्ट्रीकर्ता अधिकारी है, वो आपकी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट देने से या न्यू रिन्यूएशन से, मतलब अगर आरसी पूरी हो गई है तो उसको रिन्यू करने से इनकार भी कर सकता है। इनकार कर कैसे कर सकता है कि यदि रजिस्ट्रीकर्ता अधिकारी के पास यह विश्वास करने का कारण है कि वह मोटरयान चुराया हुआ है, कि यान यांत्रिक रूप से खराब है या बनाए गए नियमों की पालना करने में असफल रहा है, तो आवेदक के आवेदन को नामंजूर करके ऐसे एक आदेश के प्रति इनकार के कारणों सहित देगा। कि मान लीजिए आपने आवेदन किया तो प्राधिकारी को किसी ने शिकायत कर दी कि साहब ये तो मोटरयान चुराया हुआ है जिसका ये रजिस्ट्रेशन करवाना चाह रहा है, या फिर हो सकता है कि इस मोटरसाइकिल या कार में यांत्रिक रूप से खराबी है, मतलब ये फिजिकल जो कार है वो हेल्दी नहीं है, ठीक है, ज़्यादा पोल्यूशन दे रहा है या कुछ, मतलब, या फिर वो नियमों की पालना नहीं कर रहा है, जो नियम बना रखे हैं इसके लिए वो उस पालना करने में असफल रहा है, तो वो रजिस्ट्रीकर्ता अधिकारी है उस आवेदन को नामंजूर कर देगा और एक आदेश निकालकर उस आदेश के प्रति इनकार के कारणों सहित पूरा मतलब लिखित रूप से आवेदक को दे देगा। अब बात करते हैं धारा सैंतालीस, जो मैं अभी कह रहा था धारा तियालीस के अंतर्गत धारा सैंतालीस, जिसमें लिखा हुआ है दूसरे राज्यों को ले जाए जाने पर नए रजिस्ट्रीकरण चिन्ह का दिया जाना।
मतलब मान लीजिए आप जयपुर रहते हैं और आप अपने वाहन को दिल्ली लेके जा रहे हैं और आप अपने वाहन को दिल्ली में ही रखते हैं और एक वर्ष से अधिक आपको रखना है, तो क्या होगा कि जब कोई मोटर यान जो एक राज्य में रजिस्ट्रीकृत है, राजस्थान में रजिस्ट्रीकृत है, दूसरे राज्य में बारह माह से अधिक अवधि के लिए रखा गया है, मान लीजिए दिल्ली में बारह बारह माह से अधिक मतलब एक साल से अधिक अवधि के लिए रखा गया है, तब उस यान का स्वामी नया रजिस्ट्रेशन साइन दिए जाने के लिए उस राज्य के रजिस्ट्रीकर्ता प्राधिकारी को आवेदन करेगा। आरसी तो आपकी चलेगी, लेकिन जो रजिस्ट्री रजिस्ट्रेशन साइन है, मतलब आपकी जो विंड स्क्रीन होती है, कांच ग्लास जो होता है आगे का, उसके ऊपर एक स्टिकर चिपका दिया जाता है। उससे ये लिखा, इससे ये पता चलता है कि ये वाहन है तो दूसरे राज्य का, हालांकि वो तो आपकी नंबर प्लेट से भी पता चल जाएगा, लेकिन उससे ये पता चलेगा कि ये दूसरे वाहन का है और एक वर्ष से अधिक यहाँ रह रहा है और ये इस यहाँ रहने में कोई आपत्ति नहीं है। अदरवाइज़ क्या होगा, दूसरे स्टेट में चालान हो जाएगा दोस्तों। अगर आपका एक साल से ज़्यादा रह रहा है ना वाहन, तो वो मानते नहीं। आप यूँ कहोगे कि साहब हमको तो अभी आए हैं, आज ही आए हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो इसलिए वहाँ आप जो है नया रजिस्ट्रेशन साइन ले सकते हैं। ज़्यादा कुछ ज़्यादा उसका दिक्कत नहीं है, आराम से मिल जाता है। अब इस एक नोट है इस उपधारा के अधीन, ये जो उपधारा एक है, धारा सैंतालीस की उपधारा, किसी आवेदन के साथ में, आवेदन के साथ में क्या होगा, धारा 48 के अधीन अभिप्राप्त आक्षेप न प्राप्त होने का प्रमाण पत्र होगा। मतलब जब भी आप रजिस्ट्रेशन साइन लेने जाओगे, आवेदन करोगे दूसरे राज्य में, तो आपको अपने राज्य का, मान लीजिए आप दिल्ली में रहते हैं, राजस्थान में आप राजस्थान के जयपुर से आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बना हुआ है, आरसी बनी हुई कार की, तो जयपुर के आरटीओ ऑफिस से आपको एक एनओसी लेनी पड़ेगी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा कि जिस अधिकारी ने आपको आरसी दी है उस अधिकारी से लिखवाना पड़ेगा कि अगर दूसरे राज्य, दूसरा राज्य आपको नया रजिस्ट्रीकरण चिन्ह देता है तो मुझे उसमें कोई आपत्ति नहीं है। वो एनओसी होती है, वो एनओसी की कॉपी भी आपको उस समय लगानी पड़ेगी नए राज्य में। अब बात करते हैं दोस्तों भाग पाँच की। भाग पाँच है जिसमें परिवहन यान, या, यानों का नियंत्रण, जो परिवहन यान हैं उनका नियंत्रण, उनका कंट्रोल, ठीक है। तो सबसे पहले जो धारा आती है वो आती है धारा छियासठ, सेक्शन 66।
सेक्शन सेक्शन 66 में लिखा हुआ है परमिट, परमिटों की आवश्यकता। दोस्तों ये परमिट क्या होते हैं? जब हम कोई वाहन चलाते हैं तो हमें एक विशेष अधिकार दिया जाता है, एक परमिट दिया जाता है। परमिट किससे बना हुआ? परमिशन से, ठीक है ना। हमको एक अधिकार दिया जाता है, आज्ञा दी जाती है कि हम निश्चित अवधि के लिए यहाँ से यहाँ तक या निश्चित दूरी के लिए हम उस वाहन को चला सकते हैं। हम काफ़ी ट्रकों के, बसों के पीछे ये पढ़ते हैं या ये लिखा हुआ होता है ऑल इंडिया परमिट, मतलब पूरे भारत का उनके पास में परमिट होता है, पूरे भारत में वो वाहन कहीं भी चला सकते हैं, उसकी परमिशन होती है। जिनके पास नहीं होता है उनको टैक्स जमा कराना होता है। हालांकि लाइट मोटर व्हीकल्स का नहीं लगता है, लेकिन हैवी मोटर व्हीकल जब एक राज्य की सीमा से दूसरे राज्य की सीमा में प्रवेश करते हैं तो उनको एक निश्चित राशि टैक्स जो है वो जमा जमा करवाना पड़ता है कॉमर्शियल व्हीकल्स को, ठीक है। परमिटों की नेसेसिटी ऑफ फॉर परमिट्स, सब धारा एक में लिखा हुआ है, किसी मोटरयान का स्वामी किसी सार्वजनिक स्थान में उस यान का परिवहन यान के रूप में प्रयोग उस परमिट की शर्तों के अनुसार ही करेगा जो उस स्थान में उस रीति से जिससे उस यान का उपयोग किया जा रहा है, जो विहित प्राधिकारी के द्वारा दिया गया है। इसका अर्थ समझिए, इसका अर्थ है कि कोई मोटर वाहन है जो कि अभी मैंने आपको समझा दिया है कि सार्वजनिक स्थान में चला रहे हैं, तो सार्वजनिक स्थान में चलाने के लिए यदि मान लीजिए आप उसका परिवहन यान के रूप में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जैसे बस के रूप में, आ, कार के रूप में, तो उसका एक परमिट दिया हुआ होता है, उसकी शर्तों के अनुसार ही कर सकते हैं। और वो परमिट किसके द्वारा दिया जाता है? विहित प्राधिकारी के द्वारा। आरटीओ ऑफिस में जाएंगे और आप परमिट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको परमिट दिया जाएगा निश्चित अवधि के लिए है। लेकिन ये जो परमिट होता है वो कुछ उपबंध ऐसे होते हैं, कुछ ऐसी ऐसे हम कह सकते हैं भाग होते हैं जिनके लिए परमिट लागू नहीं होते हैं। ऐसे कौन-कौन से हो सकते हैं? जैसे कि सरकारी वाहन, सरकारी अधिकारियों के जितने भी वाहन होते हैं जो उनको ऑफिस से मिलते हैं, ऑफिस से दिए जाते हैं, वो वाहन परमिट की सीमा से बाहर होते हैं, उनको परमिट की आवश्यकता नहीं होती। या फिर दूसरा ऐसा वाहन जो संविदा के अधीन केवल सड़क साफ करने, सड़क पर जल छिड़कने या सफाई प्रयोजन के लिए उपयोग हो, ठीक है। कूड़ा उठाने वाली जो गाड़ियाँ आती हैं उनको परमिट की आवश्यकता नहीं होती। सड़क साफ करने के लिए, सड़क पर जो डिवाइडर पे जो पौधे लगे हुए हैं उन पर, क्योंकि ये सारे क्या संविदा पे होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे होते हैं, ठेकेदार के अधीन होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए परमिट की आवश्यकता नहीं होती। या फिर पुलिस के जो वाहन होते हैं, अग्निशमन के जो दमकलें होती हैं उन पर, एंबुलेंस या फिर शव वाहन जो शव को लाने ले जाने या उनके प्रयोग में प्रयुक्त हो रहे हैं, या फिर बिगड़े यान को ले जाने वाले वाहन जो क्रेन वगैरह होती है, जो अशक्त या बिगड़े यान होते हैं उनको ले जाने के लिए जो क्रेन होती है उनके लिए भी परमिट की आवश्यकता नहीं होती। फिर अन्य होता है ऐसा माल यान जिसका सकल भार तीन हज़ार किलो से अधिक नहीं है। एक ऐसा यान भी हो सकता है जैसे टेम्पो वगैरह हो गए अपने, उनके लिए भी जो है तीन हज़ार के जी से अधिक नहीं होगा और वो लोडिंग टेम्पो जो होते हैं उनके लिए भी परमिट की आवश्यकता नहीं होती है। फिर आती है धारा अड़सठ। धारा अड़सठ में लिखा हुआ है परिवहन प्राधिकरण। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम में सबसे पहले यही पूछा जाता है कि कौन सी धारा कौन से भाग के अनुसार एक राज्य राज्य में एक राज्य परिवहन प्राधिकरण होगा। तो धारा अड़सठ और कौन से भाग में है, अभी हमने देखा ये भाग पाँच में है जिसमें परिवहन यान, यानों का नियंत्रण है। तो भाग पाँच धारा अड़सठ के तहत प्रत्येक राज्य की सरकार, राज्य सरकार राज्य पत्र में अधिसूचना द्वारा राज्य के लिए एक परिवहन प्राधिकरण गठित करेगी। जैसे हमारा क्या है, अगर हम राजस्थान के हैं तो राजस्थान राज्य परिवहन प्राधिकरण लिमिटेड, ऐसे कुछ होता है। R R S R T C जो होता है यूपी के लिए होता है, पंजाब के लिए, मतलब सभी में आपने देखा होगा रोडवेज बसें चलती हैं, वो इसी प्राधिकरण के लिए होता है। धारा छिहत्तर प्राइवेट सेवा यान परमिट के लिए आवेदन। अगर आपको प्राइवेट बसेज आपने चला रखी है तो उसका भी एक परमिट होता है। धारा सतहत्तर के अनुसार माल वाहन परमिट के लिए आवेदन, कि अगर आपकी लोडिंग लोडिंग ट्रक है आपका तो उसके लिए भी आपको परमिट की आवश्यकता होती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो एक्ट है जिसमें धारा नौ चालान अनुज्ञप्ति का दिया जाना, ड्राइविंग लाइसेंस लिखा हुआ है। भाग दस की बात करते हैं, आ, धारा दस की बात करते हैं जिसमें चालान अनुज्ञप्ति का ड्राइविंग लाइसेंस का प्रारूप और अंतर्वस्तु क्या है, जिसमें बिना गियर वाली मोटरसाइकिल, गियर वाली मोटरसाइकिल, अशक्त यात्री गाड़ी, हल्का मोटरयान, परिवहन यान, सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है, ठीक है, उन लोगों को मिलेगी। फिर धारा ग्यारह थी, उसमें चालान अनुज्ञप्ति का परिवर्धन, मतलब उसमें ड्राइविंग लाइसेंस जो है उसको आप रिन्यू करवा सकते हैं और कैसे कैसे उसको रिन्यू करवाने की शर्तें हैं वो इसमें दी गई है। धारा बारह मैंने आपको बताई थी कि जो मोटरयानों के चलाने की शिक्षा देने के लिए विद्यालयों की स्थापना, स्थापनाओं का अनुज्ञापन और विनियमन, कि भाई ऐसे स्कूल्स मोटरयान स्कूल्स होते हैं उनके लिए धारा बारह है। धारा तेरह की बात करते हैं तो <clears throat> धारा तेरह में लिखा हुआ है मोटर यानों के चलाने के अनुज्ञप्ति के प्रभावी होने का विस्तार। मैंने कहा था आपसे पूरे भारत में जो है संपूर्ण भारत में प्रभावी होती हैं। चौदह में लिखा है मोटर यानों के चलाने के अनुज्ञप्तियों का चालू रहना, कि जो लर्निंग लाइसेंस है या फिर जो लर्निंग लाइसेंस तो छः माह के लिए प्रभावी रहता है, और जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है वो जिस अवधि में आपको दिया गया है वहाँ तक वो प्रभावी रहता है पूरे भारत में। अनुच्छेद जिसको हम धारा धारा कहेंगे, धारा या सेक्शन पंद्रह, उसमें चालन अनुज्ञप्तियों का नवीकरण रीन्यूएशन लिखा हुआ है, ठीक है। ये हमने बात की थी, ये मैंने आपको समझाई दिए हैं। इसके बाद में धारा सोलह है जिसमें रोग या निःशक्तता के आधार पर चालन अनुज्ञप्ति का प्रतिसंहरण, मतलब मान लीजिए आप मेडिकल या फिजिकली फिट नहीं हैं तो अधिकारी आपको मना कर सकता है और आपकी, आपको एक कॉपी दे देगा उस आदेश की कि भैया आपका चिकित्सा प्रमाण पत्र सही नहीं है या फिर आप मेडिकली फिट नहीं हो, ठीक है। धारा अट्ठारह मैंने आपको पहले बता दी थी कि केंद्रीय सरकार के मोटर यानों को चलाने के लिए चालन अनुज्ञप्ति का होना आवश्यक है। उसके बाद में भाग तीन, भाग तीन में कंडक्टर अनुज्ञप्ति, कंडक्टर लाइसेंस की आवश्यकता जो धारा उनतीस के तहत है। धारा तीस में कंडक्ट कंडक्टर अनुज्ञप्ति का मतलब कंडक्टर लाइसेंस का दिया जाना लिखा हुआ है। धारा इकतीस में कंडक्टर लाइसेंस के लिए जो आवश्यक योग्यताएं हैं जो मैंने आपको बता दी है कि क्या-क्या होना चाहिए वो सारी लिखी हुई हैं, ठीक है। उसके बाद में हमने धारा उनतालीस पढ़ी थी जो कि भाग चार में है। भाग चार में मोटर यानों का रजिस्ट्रीकरण लिखा हुआ है और उनतालीस में रजिस्ट्रीकरण की आवश्यकता लिखी हुई थी। भाग धारा चालीस हमने पढ़ा, रजिस्ट्र रजिस्ट्रीकरण कहाँ किया जाएगा, रजिस्ट्रीकरण कैसे होना है, धारा इकतालीस में है। उसके बाद अस्थायी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रीकरण धारा तियालीस में है, सेक्शन फोर्टी थ्री में हमने अस्थायी रजिस्ट्रीकरण पढ़ा है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है दोस्तों। उसके बाद में हमने धारा चवालीस में लिखा हुआ था कि रजिस्ट्रीकरण के समय यान का पेश किया जाना, ये पढ़ा। रजिस्ट्रीकरण से नवी नवीनीकरण से इनकार धारा पैंतालीस में लिखा हुआ है, आदेश की प्रति आपको कारणों सहित दी जाएगी। धारा सैंतालीस में दूसरे राज्यों को ले जाए जाने पर रजिस्ट्रीकरण चिन्ह का दिया जाना, ये लिखा हुआ है। फिर हमने भाग पाँच पढ़ा और भाग पाँच में परमिटों की आवश्यकता जो कि धारा छियासठ के अंतर्गत आती है वो पढ़ा है हमने दोस्तों। <clears throat> ये परिवहन नियंत्रण जिसमें यह अध्याय भाग पाँच आ गया और इसमें परिवहन परमिटों की आवश्यकता आ गई, नेसेसिटी फॉर परमिट्स, ये हमने पढ़ा है, ठीक है। उसके बाद में हमने धारा अड़सठ, जिसमें परिवहन प्राधिकरण होता है, परिवहन प्राधिकरण धारा अड़सठ में लिखा हुआ है। और प्राइवेट वाहनों के लिए, प्राइवेट सेवाओं के लिए धारा छिहत्तर जो हमने पढ़ी है, उनके लिए आवेदन इसमें दिया गया है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये सारे तथ्य, सारी धाराएं बहुत सिंपल भाषा में मैंने समझाई है, वो आपको समझ में आई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर चैनल के वीडियोज़ आपको अच्छे लगते हों तो प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक कीजिए और अगर कोई भी समस्या है उसके लिए आप कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।